दोस्तो शौमी ने अपना नया स्मार्टफोन CC9 चाइना में लॉंच कर दिया है और ये फोन काफी ज़्यादा चर्जे में है और लोग इसका बिसबरी से ही दिजार करते हैं तो ऐसा क्या खास है इस फोन में जानने के लिए देखते रहे हैं तो दोस्तो शौमी का CC9 एक सेलफी सेंट्रिक फोन है और जिन लोगों को सेलफी क्लिक करना बहुत पसंद है वो इस फोन को लिए बिना नहीं रहा पाएंगे क्योंकि इस फोन में ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं जो आज तक इसी फोन में थे तो दोस्तो सबसे पहले मैं इस फोन के में हाइलाइट के बारे में बता दूँ जो कि है इसका कैमरा इसके बैक पैनल में ट्रिपल कैमरा सेट अप लगा है इसमें की 40 मेगापिक्सल का में कैमरा 8 मेगापिक्सल का अल्टरावाइट और 2MP का depth sensor camera मिलेगा इसका front camera 32MP का है जिसमें Memoji का unique feature भी दिया गया है दोस्तो CC9 के 3 variants आएंगे एक तो CC9, दूसरा है CC9E और तीसरा है CC9 Me2 अब इसके hardware की बात करो तो CC9 में आपको Snapdragon 710 का chipset देखने को मिलेगा इसमें आपको RGB के RAM और 256GB के barrier storage मिलेगी इसमें NFC, IR blaster, USB Type-C 18W का fast charging support, in-display fingerprint scanner और Game Turbo 2.0 भी होगा इसके display के बात करें तो आप इसमें आपको AMOLED screen देखने को मिलेगी CC9 Me2 में भी आपको लब सेम इस specification मिलेंगे बस थोड़ी storage में changes हो सकती है वही CC9E में आपको लगा होगा Snapdragon 665 का chipset इसमें 4GB और 6GB के RAM रेरियंट के साथ 128GB के storage मिलेगी Screen size 6.08 inches की होगी और battery 4030 मेंच की इसमें आपको 10W का normal charging का support मिलेगा और इसमें ना कोई आपको NFC मिलेगी और ना ही AMOLED screen और ना ही in-display fingerprint का brain scanner तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये phone नीचे कमेंट करके बताएं और आगे ऐसे और भी updates जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए अर्विदा और वीडियो देनी के लिए शुक्रिया